बीए पार्ट प्रथम के पहले प्रश्न पत्र के अंतर्गत हम आज हिंदी साहित्य इतिहास की परंपरा विषय पर व्याख्यान शुरू करेंगे। इस व्याख्यान के पहले भाग को आयोजन करने से पूर्व मैं इस तथ्य को आप अच्छी तरीके से समझ लें मेरे द्वारा कि हिंदी साहित्य इतिहास की परंपरा को जानना क्यों आवश्यक है। यह प्रश्न आपके परीक्षा के दृष्टिकोण से तो महत्वपूर्ण है ही, इसके अलावा इस बात को भी समझ लें कि अब तक हिंदी साहित्य के इतिहास लेखन की जो शुरुआत हुई थी उससे लेकर आज तक जो महत्वपूर्ण इतिहास हमारे सामने आते हैं उनके बारे में एक तो हमें हिंदी साहित्य का विषय लेने के नाते जानकारी होनी चाहिए और दूसरे कि आप तीनों वर्ष में कौन से इतिहास आपके लिए सर्वाधिक उपयोगी हो सकते हैं जिसे आप आप खरीद भी सकते हैं और जिसे आप पुस्तकालय में जिनका अध्ययन भी कर सकते हैं। इसलिए यह टॉपिक केवल पाठ्यक्रम परीक्षा के दृष्टिकोण से ही नहीं, वरन एक सामान्य जो ज्ञान एक हिंदी साहित्य के विद्यार्थी को होना चाहिए उसके दृष्टिकोण से भी यह बहुत महत्वपूर्ण है। और दूसरा कि एक संपूर्ण जो पुस्तक जिसमें फर्स्ट ईयर से लेकर फाइनल ईयर तक के जितने भी कवि लगे हैं और जो महत्व सभी जो हमारे हिंदी साहित्य के काल हैं उनके बारे में कौन-कौन सी पुस्तकों में हमें जानकारी मिल सकती है, इस दृष्टिकोण से यह टॉपिक महत्वपूर्ण है। यदि हम हिंदी साहित्य के इतिहास परंपरा की चर्चा करें तो इस तथ्य को हम भली भांति हम समझ लें कि 19वीं शताब्दी से पूर्व जो विभिन्न कवियों और लेखकों के द्वारा जो ग्रंथों की रचना हुई थी उसे हिंदी के विभिन्न, जिसमें हिंदी के विभिन्न कवियों के जीवन वृत्त और उनके कृतित्व का परिचय मिलता है, किंतु वे सच्चे अर्थों में इतिहास नहीं हैं। जैसे चौरासी वैष्णवन की वार्ता, दो सौ बावन वैष्णवन की वार्ता, भक्तमाल, कविमाला, कालिदास हजारा आदि। क्योंकि इन सभी ग्रंथों में थोड़ा बहुत हम हिंदी साहित्य के इतिहास का कुछ परिचय तो प्राप्त कर सकते हैं, किंतु एक जो सिलसिलेवार ढंग से जो एक कालक्रम, सन संवत, कवियों का परिचय, व्यक्तित्व या उस काल की विशेषताएं वो जो होनी चाहिए वह इन ग्रंथों में नहीं है, इसलिए हम इन्हें इतिहास की संज्ञा नहीं दे सकते। अब तक की जो प्राप्त जानकारी है उसके आधार पर हम कहा जाता है कि हिंदी साहित्य के इतिहास लेखन का सबसे पहला जो प्रयास है वह एक फ्रांसीसी विद्वान गार्सा द तासी ने किया था, जिन्होंने फ्रेंच भाषा में इस्तवार द ला लिटरेचर एंदुई हिंदुस्तानी नामक ग्रंथ लिखा, जिसमें हिंदी और उर्दू के अनेक कवियों का विवरण उन्होंने वर्ण क्रम के अनुसार दिया था। इसका जो प्रथम भाग था वह अठारह सौ उनतालीस ईस्वी में और इसका दूसरा भाग अठारह सौ सैंतालीस ईस्वी में प्रकाशित हुआ था। इस इतिहास का एक दूसरा संस्करण भी प्रकाशित हुआ था 1871 में। इसमें तीन खंडों में हिंदी साहित्य के इतिहास को विभाजित किया गया, जो बाद में दूसरे संस्करण में संशोधित और परिवर्तित भी किया गया। हिंदी का सर्वप्रथम इतिहास प्रस्तुत करने का जो प्रयास है वह गार्सा द तासी के द्वारा किया गया था। यह हम भूल नहीं सकते कि एक फ्रांस में बैठकर एक फ्रांस विदेशी विद्वान के द्वारा हिंदी साहित्य का इतिहास लिखना कोई कम महत्वपूर्ण बात नहीं मानी जा सकती। हालाँकि इनके इतिहास में एक बहुत सी हमें कमियाँ नज़र आती है और उन कमियों में विशेष रूप से जो कवियों का जो कालक्रम है उसके उसके स्थान पर उन्होंने अंग्रेजी वर्णमाला के क्रम के आधार पर हिंदी के कवियों को प्रस्तुत किया, जिसमें सर्वाधिक जो समस्या हमारे सामने आई, आई थी कि जैसे मान लीजिए कि अयो ए नाम से उन्होंने शुरू किया तो ए नाम में अयोध्या सिंह उपाध्याय अरियोध भी आते हैं, लेकिन उनका जिक्र जैसे शुरू में ही कर दिया गया, जबकि वे आधुनिक काल के कवि हैं। तो यह विसंगति इनके इतिहास में देखने को मिली। और दूसरा जो काल विभाजन और जो उस समय की जो प्रवृत्तियाँ थी उसकी ओर इनका ध्यान बिल्कुल भी इन्होंने नहीं दिया। और सबसे बड़ी बात तो है कि हिंदी के जितने भी कवि है उसके साथ साथ में इन्होंने अंग्रेजी भाषा में एक के अंतर्गत जो उर्दू या अन्य जो भाषाएँ थी उनको भी उन्होंने इस तरह से घुला मिला दिया कि सच्चे अर्थों में इसे हिंदी साहित्य का इतिहास कहने में भी हमें तो संकोच ही होता है। फिर भी जैसे उदाहरण के रूप में मैं आपको कहूँ कि जैसे मान लीजिए इकबाल का जिक्र है तो उन्होंने इसमें किया है, लेकिन मूल रूप से हम हिंदी साहित्य के इतिहास की चर्चा करें तो उर्दू के कवियों को हम इसमें सम्मिलित नहीं कर सकते। यदि इस दृष्टिकोण से यदि हम देखें तो इसमें बहुत सारी कमियाँ हमें नज़र आती हैं, किंतु हमें कमियों पर नज़र न डालकर इनका जो प्रारंभिक और प्राथमिक प्रयास है उसकी हमें प्रशंसा करनी चाहिए कि कितनी चाहे त्रुटियाँ और न्यूनताएँ रही है, किंतु हिंदी साहित्य के इतिहास लेखन की परंपरा का कम से कम किसी ने श्री गणेश तो किया। उसके प्रवर्तक के रूप में हम उनके महत्वपूर्ण स्थान से हम उनको वंचित नहीं कर सकते। इसी तरह से गार्सा ताशी के पश्चात हिंदी साहित्य का इतिहास सच्चे अर्थों में हम कहें तो शिव सिंह सेंगर के द्वारा लिखा गया, जिनका इतिहास के ग्रंथ का नाम था शिव सिंह सरोज, जिसमें इन्होंने एक हज़ार भाषा कवियों का जीवन चरित्र, उनकी चरित्र जो कविताएँ उनके उदाहरण प्रस्तुत किए। इन्होंने जो कवियों के जन्म काल, रचना काल दिए थे, हालाँकि वे बहुत ज़्यादा कोई विश्वसनीय तो नहीं हैं, किंतु उनमें इतनी कम से कम यह एक विशेष बात मानी जा सकती है कि जो आगे के जितने भी हिंदी साहित्य के इतिहास के लेखक रहे हैं, उनको एक मार्ग मिला, एक जो आगे बढ़ने का जो एक तरीका जो मिलना चाहिए वह शिव सिंह के द्वारा किया गया, जिसमें उन्होंने सामान्यतः अठारह में जो लगभग यह प्रकाशित हुआ था, जिसमें सामान्य रूप से उन्होंने हिंदी भाषा के कवियों का ही वर्णन किया। फिर भी यह इतिहास अपनी न्यूनताओं के कारण से बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध नहीं हुआ। सच्चे अर्थों में कहें तो सन अठारह में एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की पत्रिका के विशेषांक के रूप में जॉर्ज ग्रियर्सन के द्वारा जो जो the modern vernacular literature of Hindustan जो एक पत्रिका के रूप में उन्होंने एक लेख जो अपना प्रकाशित किया था, सच्चे अर्थों में देखें तो यह कोई इतिहास नहीं है हिंदी साहित्य का, किंतु इस स्वतंत्र लेख में वास्तव में सच्चे अर्थों में हिंदी साहित्य का पहला इतिहास हमें यहीं मिलता है। क्योंकि सबसे बड़ी बात है कि इन्होंने शुद्ध रूप से एक तो कवियों और लेखकों का कालक्रम के अनुसार वर्गीकरण किया, दूसरा जो काल विभाजन संबंधी अब तक जो आ, सही ढंग से हो ही नहीं रहा था, जिसमें अनेक प्रकार के गुण दोष भी आ रहे थे, उसको उन्होंने दूर किया। और सबसे बड़ी बात यह है कि हिंदी साहित्य तो उन्होंने भाषा के दृष्टिकोण से उसका स्वरूप एकदम स्पष्ट निर्धारित कर दिया। जॉर्ज ग्रियर्सन ने शुद्ध रूप से जो हिंदी के कवि हैं उनको ही केवल अपने इस लेख में शामिल किया। न तो उन्होंने संस्कृत और प्राकृत को सम्मिलित किया, न अरबी फारसी से मिश्रित उर्दू को। इसलिए सच्चे अर्थों में कहें तो हम जॉर्ज ग्रियर्सन के इस इतिहास तो सच्चे अर्थों में इतिहास नाम से तो नहीं है, किंतु वह हिंदी साहित्य का पहला इतिहास हम मान सकते हैं। जिस तरीके से एक विदेशी विद्वान के द्वारा इसकी, इसका श्री गणेश किया गया, वैसे ही उसको शुद्ध रूप देने का प्रयास भी एक विदेशी विद्वान जॉर्ज ग्रियर्सन के द्वारा किया गया। और भाषा नीति के कारण से यह इतिहास ज़्यादा प्रसिद्ध हुआ, जिसको स्वयं जॉर्ज ग्रियर्सन के शब्दों में हम इसका उल्लेख करें तो वह यह है, उनका कहना है कि मैं आधुनिक भाषा साहित्य का ही विवरण प्रस्तुत करने जा रहा हूँ, अतः मैं संस्कृत में ग्रंथ रचना करने वाले लेखकों का विवरण नहीं दे रहा हूँ, प्राकृत में लिखी पुस्तकों पर भी विचार करके बाहर रख रहा हूँ, और मैं न अरबी फारसी के भारतीय लेखकों का उल्लेख कर रहा हूँ जो विदेश से लाई गई साहित्यिक उर्दू के लेखक रहे हैं। मैंने इन सबको छोड़ करके हिंदी भाषा के संबंध में जिस स्पष्ट और जो एक निर्भ्रांत दृष्टि है वह होनी चाहिए, उसका परिचय मैंने के द्वारा दिया गया है। निश्चय ही उस युग की भूमिका में हम देखें तो यह उनका कहना बहुत महत्वपूर्ण साबित हुआ हिंदी साहित्य के लिए। ग्रियर्सन ने अपने जो आ, ग्रंथ, जो उनका यह modern vernacular literature of Hindustan है, जिसमें उन्होंने अपने ग्रंथ के आधार स्रोत के रूप में इन्होंने तासी एवं शिव सेंगर के ग्रंथों के अतिरिक्त भक्तमाल, गोसाई चरित्र, काव्य संग्रह हजारा आदि इन सब का उल्लेख किया। उनके संदर्भ संकेत उन्होंने उठाए भी हैं, किंतु अपनी तटस्थता, प्रामाणिकता और ईमानदारी के कारण यदि हम सच कहें तो सच्चे अर्थों में जॉर्ज ग्रियर्सन के द्वारा लिखा गया यह जो the modern vernacular literature of Hindustan है, सच्चे अर्थों में हिंदी का पहला इतिहास माना जा सकता है, क्योंकि प्रत्येक काल के गौण कवियों तक का उन्होंने उल्लेख किया और परिस्थितियों का उल्लेख किया। आलोचना अनुसंधान की परंपरा जो उस समय शुरू ही नहीं हुई थी ना, उसके बावजूद भी अपनी स्पष्ट, सूक्ष्म और प्रामाणिक और ऐतिहासिक व्याख्या को ग्रियर्सन के द्वारा प्रस्तुत कर देना वास्तव में उनकी अद्भुत प्रतिभा शक्ति का परिचय दिखाई देता है। जॉर्ज ग्रियर्सन के पश्चात हिंदी साहित्य का जो महत्वपूर्ण इतिहास हमारे सामने आता है वह मिश्र बंधुओं का द्वारा लिखा गया है। ये तीन जो भाई थे उनके द्वारा लिखा गया यह इतिहास है जो मिश्र बंधु विनोद नाम से चार भागों में विभक्त है, जिसके प्रथम तीन भाग तो 1913 ईस्वी में प्रकाशित हुए और चौथा भाग 1934 में प्रकाशित हुआ था। मिश्र बंधुओं ने अपने ग्रंथ को हम देखें, उनके ग्रंथ का यदि नाम देखें तो मिश्र बंधु विनोद है, यानी इसमें कोई इतिहास उन्होंने शब्द का प्रयोग नहीं किया है, किंतु इस बात की उन्होंने पूरी कोशिश की है कि यह हिंदी साहित्य का सर्वाधिक महत्वपूर्ण इतिहास साबित हो। इसके लिए उन्होंने लगभग पाँच हजार हिंदी भाषा के कवियों को स्थान दिया और आठ से भी अधिक उन्होंने कालखंड हिंदी साहित्य के अलग अलग बनाई और जितने भी हिंदी साहित्य के जो अज्ञात कवि हैं, जिनका नाम तक नहीं सुना, उसको उन्होंने अपनी खोजी प्रवृत्ति से अपने साहित्य अपने में स्थान दिया। और इस दृष्टिकोण से दें तो कवियों का जो सापेक्षिक महत्व है उसकी उन्होंने श्रेणियां भी बनाई। यदि हम आ, कहें कि मिश्र बंधु विनोद जो आगामी जो इतिहासकार रहे हैं, जो बहुत प्रसिद्ध हुए हैं ना, उन इतिहासकारों के लिए यह ग्रंथ बहुत महत्वपूर्ण रहा। जो आगे चलकर आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जो इतिहास प्रसिद्ध हुआ, खुद रामचंद्र शुक्ल ने इस बात को स्वीकार किया कि मैंने जो कवियों के परिचयात्मक विवरण हैं वह प्राय मिश्र बंधु विनोद से ही लिए हैं। यही इस इतिहास की सच्चे अर्थों में एक जो विशेषता है वह हमारे सामने प्रकट हो जाती है। अब यदि हम हिंदी साहित्य के इतिहास की परंपरा में जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जब हम जिक्र करते हैं तो इस तथ्य से आप अच्छी तरह भली भांति परिचित हो जाएं कि ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल का इतिहास हिंदी साहित्य में आज भी अपना सर्वोच्च स्थान रखता है, जो उन्नीस सौ उनतीस में उनके द्वारा लिखा गया था हिंदी साहित्य का इतिहास। देखिए, लगभग सौ वर्ष होने को आए हैं, फिर भी उनका इतिहास आज भी मील का स्तंभ है। हालांकि उन्होंने नागरी प्रचारणी सभा के द्वारा जो प्रकाशित एक ग्रंथ बड़ा हो रहा था हिंदी शब्द सागर, उसकी भूमिका के रूप में उन्होंने भी लेख लिखा, लेकिन यह इतना प्रसिद्ध हुआ और लोगों ने इसकी इतनी प्रशंसा की कि आचार्य शुक्ल से अनुरोध किया गया कि वे इसी को आगे बढ़ा करके हिंदी साहित्य का इतिहास लिखें, जिसे उन्होंने स्वीकार करते हुए आगे परिवर्धित और विस्तृत रूप इसको प्रदान करते हुए इसको हिंदी साहित्य के इतिहास के रूप में बना दिया था इसी लेख को। जब उनके आचार्य शुक्ल ने जो विशेष बात जो अपने इतिहास में अपनाई, वो हम आचार्य शुक्ल के शब्दों में ही कहें कि जबकि प्रत्येक देश का साहित्य वहाँ की जनता की जो चित्तवृत्ति का संचित प्रतिबिंब होता है, तब यह निश्चित है कि जनता की चित्तवृत्ति के परिवर्तन के साथ साथ साहित्य के स्वरूप में भी परिवर्तन होता है। आदि से अंत तक इन्हीं चित्तवृत्तियों की परंपरा को परखते हुए साहित्य परंपरा के साथ उनका सामंजस्य दिखाना ही मेरे साहित्य के इतिहास में निहित है। इससे स्पष्ट है कि आचार्य शुक्ल ने अपने साहित्य के अंतर्गत उन्होंने तत्तदयुगीन जो प्रवृत्ति है उस पर उन्होंने विशेष ध्यान दिया और एक सच्चे अर्थों में कहें तो अपनी सरलता, स्पष्टता, स्पष्ट काल विभाजन, अपनी सूक्ष्मता, इसके कारण से आचार्य शुक्ल का इतिहास बहुत प्रसिद्ध हुआ।
आचार्य शुक्ल ने काल विभाग के अंतर्गत यदि हम देखें तो हिंदी साहित्य के इतिहास को स्पष्ट रूप से उन्होंने 900 वर्षों के चार स्पष्ट कालखंडों में विभाजित कर दिया। आचार्य शुक्ल के इतिहास की महत्वपूर्ण विशेषता है कि उन्होंने अति सरलता के दृष्टिकोण से उन्होंने पहले 1050 से तेरह सौ पचहत्तर तक आदिकाल और आदिकाल के अंतर्गत भी उन्होंने वीर रस और वीर के साथ जो गौण हैं सिद्धनाथ जैन, इस पर उन्होंने अलग से चर्चा करके उसको अलग स्थान दिया। और इसी तरह आचार्य शुक्ल ने भक्ति काल को तो इतना सूक्ष्म और सरल तरीके से किया कि वह आज भी लोगों की ज़ुबान पर है। पूरे भक्ति काल को उन्होंने चार भागों में बांटा, जिसे उन्होंने शुद्ध दार्शनिक और धार्मिक आधार भी दिया। और उसमें भी उन्होंने उस चारों भागों के अंतर्गत यदि हम देखें तो उसमें भी सूक्ष्मता के दृष्टिकोण से उन्होंने उसके दो भाग किए, एक निर्गुण और दूसरा सगुण। फिर उसके दो दो अलग अलग शाखाएँ की, एक ज्ञानाश्री, प्रेमाश्री तो दूसरे की राम भक्ति और कृष्ण भक्ति। इस तरह इस तरीके से देखें तो सगुण धारा में उन्होंने राम भक्ति और कृष्ण भक्ति को लिया तो निर्गुण धारा में उन्होंने ज्ञानाश्री और प्रेमाश्री को लिया। और दार्शनिक और धार्मिक दृष्टिकोण से प्रदान करने के कारण एक सीधा मार्ग जो उन्होंने है हिंदी साहित्य के इतिहासकारों के लिए तय कर दिया। एक इतिहासकार के रूप में आचार्य शुक्ल की सबसे बड़ी जो विशेषता है, जिसे डॉक्टर नगेंद्र ने कहा है कि कवियों और साहित्यकारों के जो जीवन चरित्र है उनमें उन्होंने कोई सामान्य जो इतिवृत्त है उसका के स्थान पर उसके साहित्यिक मूल्यांकन को प्रमुखता प्रदान की। मैं सरलता के दृष्टिकोण से कहूँ तो जो कवियों का जो विवरण है, एक सामान्य जानकारी देने का, जिसे हम इतिवृत्त कहते हैं, उस पर उन्होंने ज़्यादा ध्यान नहीं दिया। उन्होंने तो उसकी जो साहित्यिक विशेषताएँ हैं उस पर ज़्यादा महत्व दिया, ज़्यादा ध्यान दिया। इस कारण से यह इतिहास बहुत प्रसिद्ध हुआ था, क्योंकि अब तक हमारे सामने कवियों का एक परिचयात्मक विवरण ही मिल रहा था, चाहे वो मिश्र बंधु विनोद में हो, चाहे वो अन्य उससे पहले के ग्रंथों में। वस्तुतः इतिहास के जो एक संक्षिप्त कलेवर में जो कवियों का एक प्रामाणिक सारगर्भित एक उदाहरण सहित जो उनका एक वर्णन हमें मिलना चाहिए, वह आचार्य शुक्ल के इतिहास में ही मिलता है। इसी तरह उन्होंने रीति ग्रंथ के अंतर्गत आचार्यत्व और कवित्व का सूक्ष्म विश्लेषण किया और रीति के अलावा रीति मुक्त कवियों का विशेष जिक्र किया। इस प्रकार यदि हम देखें तो हिंदी साहित्य जो इतिहास लेखन की परंपरा में जो आचार्य शुक्ल हैं वो बहुत महत्वपूर्ण एक लेखक हैं।
जिसमें उनकी सूक्ष्म व्यापक दृष्टि, जिनका उनका विकसित दृष्टिकोण, उनका स्पष्ट विवेचन और विश्लेषण और जो उनके प्रामाणिक जो निष्कर्ष जो उस समय उनको उपलब्ध थे, उसके आधार पर उन्होंने इस इतिहास को लिखा। और हिंदी का जो अधिकांश हमारा प्राचीन साहित्य था, जो अज्ञात, लुप्त और अप्रकाशित था, उसकी ओर उन्होंने संकेत करके उस पर खोज करने, अनुसंधानकर्ताओं का ध्यान आकृष्ट करने का प्रयास भी किया गया था। इस तथ्य को हम कभी भूल नहीं सकते कि उन्नीस सौ उनतीस में लिखे गए इस इतिहास के समय हिंदी साहित्य में शोध प्रबंधों की तो संख्या नगण्य थी, है ना। हमारी जितनी अंगुलियां हैं उतने भी शोध ग्रंथ नहीं हो रखे थे। इसलिए आचार्य शुक्ल ने अपनी स्वतंत्र चिंतन और विवेचना शक्ति से अपना इतिहास लिखा और उस इतिहास में उन्होंने काव्य धाराओं का वर्गीकरण और प्रत्येक जो काल है उसकी अलग से जितनी भी विशेषताएं होती है उनका विवेचन, रीति मुक्त के के अलावा उन्होंने राजनीति, वैराग्य और फुटकर संबंधी जितने भी ग्रंथ कवि हैं उनका उल्लेख किया। तो कुल मिलाकर आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने अपनी प्रतिभा और अपनी प्रौढ़ विवेचना शक्ति के माध्यम से जो हिंदी साहित्य का इतिहास लिखा, उसमें एक इतिहासकार के रूप में देखें तो उनकी उपलब्धियां कुछ सीमा तक हम स्वीकार कर सकते हैं, क्योंकि उस समय शोधों की संख्या नहीं थी। एक आलोचक के रूप में उन्होंने एक शुद्ध इतिहासकार के रूप में हमारे सामने पहला व्यक्ति सामने आया। अवश्य ही आचार्य शुक्ल का जो इतिहास है, हिंदी साहित्य का इतिहास, वह एक मील का स्तंभ माना जा सकता है। उनका महत्व सदैव अक्षुण्ण रहेगा इतिहास लेखन की परंपरा में, इसमें कोई दो राय नहीं है।